जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका sarthitrishla के साथ। आज हम कुंडली में व्याप्त विष योग के बारे में बात कर रहे हैं। विष योग सुनने से ही समझ में आता है कि ऐसा योग जिसके अंदर जहर होता है और जिस तरह शरीर के अंदर जहर अगर आ जाए तो व्यक्ति मृत हो जाता है, उसी तरह अगर कुंडली के अंदर ये दोष आ जाए तो जीवन में इंसान मृत रूपी जीवन जीता है। उसके जीवन से धन, वैभव, खुशियां धीरे-धीरे जहर पी जाता है और समाप्त हो जाती हैं। इंसान का अपना कॉन्शियस खत्म हो जाता है। इंसान के अपने जीवन के अंदर निराशा आ जाती है। बहुत सारे केसेस में देखा है लोग डीप डिप्रेशन के शिकार हो जाते हैं। कई बार सुसाइड करने की प्रवृत्ति भी इस योग का प्रमुख कारण बन जाती है। इंसान के जीवन में निराशा बहुत आ जाती है। इंसान कितना भी मेहनत कर ले, कितने भी प्रयत्न कर ले, लेकिन उसके बावजूद भी उसे सफलता हाथ नहीं लग पाती। बार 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 असफल होता है ऐसा व्यक्ति। ऐसे व्यक्ति से कलह हमेशा पास रहकर उसका साथ निभाती रहती है। ऐसे लोगों के साथ लोग जबरदस्ती उलझते हैं। ऐसे इंसान को गुस्सा बहुत आता है और ऐसे इंसान की वाणी और गुस्सा ही उसके अपनों को उससे दूर कर देता है। ऐसे इंसान के इर्द गिर्द कोई बैठना नहीं चाहता, ऐसे इंसान के समक्ष कोई रहना नहीं चाहता। ऐसा इंसान अपने जीवन के अंदर खुश कभी नहीं रह पाता और ना ही उसकी कंपनी में रहने वाले लोग उससे खुश रहते हैं। इसका उपाय बताने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि विष योग होता क्या है। जब चंद्रमा और शनि दोनों एक दूसरे के साथ आ जाएं, दशा महादशा अंतरदशा में या फिर गोचर में या फिर आपकी जन्म कुंडली के अंदर ये दोनों एक साथ बैठ जाएं, तो इसे विष योग का नाम दिया जाता है। विष योग कितने भी समय के लिए आए, आपके जीवन में जहर जरूर घोल कर जाता है। दूसरी मेन चीज, अगर शनि आपकी कुंडली में कर्क राशि का बैठा है और पुष्य नक्षत्र का बैठा है, चंद्रमा आपकी कुंडली में श्रवण नक्षत्र का है और मकर राशि पर बैठा है, तो ये योग व्याप्त हो जाता है। अगर कुंडली के अंदर राहु के दृष्टि आ रही हो चंद्रमा के ऊपर और शनि उसको दृष्टि वृद्ध कर रहा हो, तो भी ये योग कायम हो जाता है। वैवाहिक जीवन तहस नहस होने लगता है। माँ का प्रेम बिल्कुल नहीं मिलता, माँ समान किसी भी स्त्री से प्रेम नहीं मिलता। आपके घर में व्याप्त औरतें ही आपके जीवन को बर्बाद करने का सबसे बड़ा कारण बन जाती हैं, जैसे कि आपकी बुआ, जैसे कि आपकी चाची, जैसे कि आपकी ताई। यही औरतें होती हैं जो आपके जीवन में जहर घोलने का कार्य कर देती हैं। आपके अपने लोग ही आप पर विश्वास नहीं करते, आपका आत्मविश्वास जीरो हो जाता है। ये सारी के सारे लक्षण हैं विष योग के आपकी कुंडली में व्याप्त होने के।
आपके हाथ के अंदर अगर आपका ये वाला साइड, यानी कि आपकी छोटी उंगली के नीचे वाला जो जगह होती है, ये चंद्र पर्वत होता है, और अगर इसके ऊपर बहुत ज्यादा लकीरें हों, ये दबा हुआ हो, और अगर शनि पर्वत से कोई रेखा इसके ऊपर आती हुई दिखाई दे, चाहे वो सूक्ष्म ही क्यों ना हो, तो ये मान के चलिए आपका विष योग बहुत प्रबल है। अगर आपको बार बार चीजें नेगेटिवली अप्रोच करती हैं, आप पर भूत प्रेत पिशाच गण बहुत जल्दी लग जाते हैं, आप पर किया कराया टोटका बहुत जल्दी लग जाता है, तो आपको विष योग है। अगर आप किसी चौराहे से गुजर जाते हैं और आप तुरंत बीमार पड़ जाते हैं, आपके साथ कुछ नेगेटिव हो जाता है, तो आपको विष योग है। अगर आपको खाने के अंदर बार बार चीजें खराब करती हैं, यानी कि आप कुछ भी एक्स्ट्रा खा लें या आप कुछ भी अपने डेली रूटीन की चीजों से अलग कुछ खा लें और आपका पेट गड़बड़ा जाए, तो आप मान के चलिए आपको विष योग है। आपके जीवन में आपकी अपनी बहन अगर आपको लेकर ईर्ष्या और द्वेष करती है, तो आप ये मान लीजिए आपको ये योग है। कितनी सारी चीजें, कितने सारे लक्षण और सिर्फ एक ही कारण, वो है विष योग। महाशिवरात्रि पे अपने इस महाविष योग का क्या कर ले उपाय, ये आपकी सारथी आपको बताएगी। लेकिन ये सिर्फ शिवरात्रि पे नहीं कटेगा, आपको शिवरात्रि से चालू करके एक लंबे समय तक इस कार्य को करना पड़ेगा, तब जाकर ये योग आपकी कुंडली के अंदर आपको नकारात्मक देने से बाज आएगा। जहर है, स्वयं शिवजी ने अपने कंठ में इस जहर का ग्रहण किया था और उसके बाद ही वो नीलकंठ कहलाए थे। इसीलिए याद रखिए, इस जहर को खत्म करने के लिए आपको अपने जीवन में अध्यात्म को ग्रहण करना पड़ेगा, आपको अपने ईश का स्थान अपने जीवन में ऊंचा करना पड़ेगा, आपको अपने गुरु के निरीक्षण में हमेशा रहना पड़ेगा, आपको अपने बड़ों से, आपको अपने बुजुर्गों से और आपको ब्राह्मणों से आशीर्वाद निरंतर लेना पड़ेगा, तब जाकर आप इस चीज से निजात पा पाएंगे। जो लोग सक्षम हैं, जो किसी अच्छे ब्राह्मण के द्वारा इसको निजात करवा सकते हैं, उन्हें जरूर कराना चाहिए। लेकिन जो असक्षम है, जो नहीं कराते, जिनके घरों में ये चीजें मानी नहीं जाती, वो स्वयं क्या कर लें, ये आज आपकी सारथी आपको बताने वाली है। विष योग को काटने के महा उपाय आज मैं आपको देने वाली हूँ। शिवरात्रि से प्रारंभ करके आने वाले 11 शनिवार को आपको ये कार्य करना है। क्या करना है आपको? शिवरात्रि वाले दिन आपको थोड़ा सरसों का तेल शिवलिंग पे चढ़ाना है और उसके बाद जो भी पहला शनिवार आए तब से लेकर आपको शिवलिंग के ऊपर एक घी का दीपक जलाना है और साथ ही साथ उसी दिन आपको शनिदेव के ऊपर सरसों का तेल जरूर चढ़ा देना है।
अगर आप इस विष योग के कारण बहुत ज़्यादा ग्रस्त हैं और आपके जीवन में निराशा निरंतर रूप से चली आ रही है तो आपको क्या करना चाहिए? आपको बहते हुए जल के अंदर थोड़ा सा कच्चा दूध हर सोमवार को ज़रूर चढ़ाना चाहिए। हर शुक्रवार वाले दिन आपको बहते हुए जल के सामने बैठकर चंद्रमा के मंत्रों का जाप करना चाहिए। आपको पानी बहुत ज़्यादा पीना चाहिए। आपको एक चांदी के बने हुए नाग नागिन शिवजी के ऊपर, शिवलिंग के ऊपर ज़रूर चढ़ाने चाहिए। शिवरात्रि वाली रात्रि को आपको शिव के ऊपर एक त्रिशूल ज़रूर चढ़ाना चाहिए, पर ध्यान रखिएगा वो त्रिशूल आपके हाथ से बड़ा नहीं होना चाहिए। आपको एक नारियल के अंदर बांध कर ये त्रिशूल शिवलिंग के ऊपर चढ़ा कर आना है। अगर आप इस योग से ग्रस्त हैं तो आपको क्या करना चाहिए? आपको शिवरात्रि वाले दिन एक तेल का दीपक हनुमान जी के मंदिर में चढ़ाना है और एक घी का दीपक आपको शिव जी के सामने चढ़ाना है। उसके बाद आपको 11 मंगलवार लगातार यही क्रिया को दोहराना है। आप अगर ऐसा करते हैं तो ये योग आपकी कुंडली में नकारात्मक प्रभाव बिल्कुल भी नहीं देगा। आपको सफ़ेद चीज़ों का दान करना चाहिए सोमवार के दिन। शिवरात्रि वाले दिन आपको विशेष रूप से दान करना है और उसके बाद आने वाले सात सोमवार आपको ये दान निरंतर रूप से करना है। अगर आपके जीवन में ये चीज़ बहुत ज़्यादा दिक्कत कर रही है तो आपको एक सफ़ेद वस्त्र शिवलिंग के ऊपर ज़रूर चढ़ाना चाहिए। शिव जी के ऊपर कच्ची सूत चढ़ती है, कच्चा धागा चढ़ता है सूत का, वो आपको ज़रूर चढ़ाना चाहिए और आपको शिवलिंग के समक्ष बैठकर महामृत्युंजय का जाप करना चाहिए। अगर आपका बच्चा इस चीज़ से ग्रस्त है और वो बहुत ज़्यादा आपको पीड़ा दे रहा है तो आपको क्या करना चाहिए? आपको महाशिवरात्रि वाले दिन खीर का भोग शिव जी पर ज़रूर लगाना चाहिए और उसके बाद प्रत्येक शुक्रवार को ये भोग आपको माता रानी के सामने लगाना चाहिए और ऐसा आपको सात शुक्रवार करना चाहिए। विष योग कोई बहुत अप्रिय चीज़ नहीं होता, बस इसका सही निदान हमें पता होना चाहिए। ये एक ऐसा रोग है जिसकी दवा अगर हमें पता हो तो यह हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाती। और महादेव चंद्रमा और शनि दोनों के ही ईश हैं, इसलिए उनका पूजन आपको इस कष्ट से बहुत जल्दी निदान दिला देता है। चंद्रमा भ्रमित होता है तो कहीं ना कहीं हमारा मन अशांत होता है और जब मन अशांत होता है तो इंसान किसी भी चीज़ के लायक नहीं रह जाता, क्योंकि कहते हैं ना कि मन के जीते जीत है बंदे और मन के हारे हार। तो इसीलिए अगर आपकी कुंडली में ऐसा कोई दोष है तो किसी अच्छे ज्योतिषी से अपनी कुंडली दिखवा कर महाशिवरात्रि पर यह उपाय ज़रूर करिएगा। और साथ ही साथ में अगर आप कर सकते हैं तो एक चीज़ और करिएगा, आप महारुद्रा अभिषेक शिवरात्रि वाली रात्रि को ज़रूर करवाइएगा, तो देखिएगा आपके जीवन से कष्ट ज़रूर चला जाएगा। मैं आप सबके लिए प्रार्थना अपने महादेव से ज़रूर करूंगी, अपने ठाकुर जी के आगे अनुग्रह ज़रूर करूंगी कि वो आपके जीवन से सारे कष्ट हर ले, आपको सही मार्ग मिले, आपको सही गुरु मिले, जिससे आपके जीवन में जो कष्ट है उनके सही रास्ते आप पा पाए।
चलिए आज के लिए बस इतना ही, फिर कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर मैं आपके सामने प्रस्तुत जल्दी हो जाऊंगी। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं ही जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखा करिएगा अपना, और मुझे कमेंट बॉक्स में अपने नए नए एपिसोड्स के बारे में ज़रूर बताया करिए, ताकि मैं आपकी समस्याओं पर संशोधन कर कर नित नया कुछ लेकर आपके समक्ष आ सकूं। मैं फिर आऊंगी, तब तक के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर लीजिएगा। आप मुझे मेरे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं, जहां पर आपको दैनिक राशिफल भी मिलेगा और साथ ही साथ नए अपडेट्स भी मिलते रहेंगे। चलती हूँ बच्चों, फिर आऊँगी, ख्याल ज़रूर रखना अपना। जय श्री कृष्णा।